समय बदलने के साथ हमारी धरती पर होने वाले बदलावों के कारण मनुष्यों के शरीर में भी कई बदलाव हुए हैं। हमारी पौराणिक कहानियां और कुछ हद तक इतिहास भी इस ओर इशारा करता है। पहले धरती पर रहने वाले जीवों का आकार विशाल हुआ करता था। हम डायनासोर का उदाहरण ले सकते हैं। साथ ही मनुष्य की हड्डियों के अवशेष बताते हैं कि उनकी कदकाठी लंबी चौड़ी हुआ करती थी। पर जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे जलवायु में परिवर्तन हुआ और जीव जंतुओं के साथ मनुष्य की कदकाठी कम होती चली गई। वर्तमान समय में वातावरण में जिस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड खुलती जा रही है, उसे देखकर वैज्ञानिकों का मानना है कि अब मनुष्य गर्म दुनिया का बेहतर ढंग से सामना करने के लिए विकसित होंगे। ये कहना है यूरोप की एडिनबर्ग यूनिवर्सिटी में जीवाश्म विज्ञान के प्रोफेसर स्टीव ब्रूसेट का। उन्होंने उम्मीद जताई है कि जलवायु परिवर्तन होने की स्थिति में जीवित रहने के बेहतर अवसर के लिए मनुष्य धीरे-धीरे सिकुड़ आएगा। उनका कहना है कि अगर तापमान वास्तव में तेजी से बढ़ता है तो इंसान बौना हो सकता है। The guardian में प्रकाशित रिपोर्ट के मुताबिक रिसर्च में प्रोफेसर ब्रूसेट ने होमो फ्लोरेसेंसिस का हवाला देते हुए कहा कि इंडोनेशिया के नजदीक एक द्वीप में हजारों साल पहले लोगों की लंबाई महज साढ़े तीन फीट थी। साल 2021 में एक अध्ययन में यह बात सामने आई कि तापमान और शरीर के आकार के बीच सीधा संबंध होता है। प्रोफेसर ने कहा कि तापमान बढ़ने से संसाधनों के अनुसार मनुष्य तथा अन्य स्तनधारी जीव भी छोटे होते जाएंगे। उन्होंने अपनी किताब the rise and reign of the mammals में बताया कि गर्म क्षेत्रों में रहने वाले स्तनधारी ठंडे क्षेत्रों में रहने वाले स्तनधारियों की तुलना में छोटे होते हैं। उनका यह भी मानना है कि यह कहना भी सही नहीं है कि स्तनधारियों की हर प्रजाति छोटी हो जाएगी। उन्होंने the guardian को बताया कि अगर तापमान वास्तव में बढ़ जाता है तो संभव है कि इंसान बौना हो जाएगा। हालांकि अन्य वैज्ञानिक इस बात पर पूरी तरह से सहमत नहीं है। लंदन में प्राकृतिक इतिहास संग्रहालय के एक जीवाश्म विज्ञानी एड्रियन लिस्टर ने कहा कि अगर ऐसा कुछ होने जा रहा है तो जलवायु परिवर्तन के कारण बड़े पैमाने पर मरने वाले लोगों को फिर से ढूंढना होगा। आज की दुनिया में ऐसा कुछ नहीं हो रहा है कि जलवायु परिवर्तन के कारण भारी संख्या में लोग मर रहे हों। उन्होंने कहा कि आज के समय में ज्यादा गर्मी से बचने के लिए हमारे पास उपयुक्त साधन हैं, जैसे एसी। तो दोस्तों, आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और पेज को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।